सितंबर में लौटे इस मानसून ने उत्तर प्रदेश के कई जिलों में कहर बरपा दिया है। इस कहर ने चारों तरफ हाल बेहाल कर दिए हैं। तेज आंधी और कड़कड़ाती बिजली ने लोगों को तबाही का भय पैदा कर दिया है। सितंबर के महीने में भारी बारिश का कहर न केवल यूपी बल्कि दक्षिण के कई राज्यों में भी देखने को मिला। हर ओर लोग बारिश की वजह से परेशान नजर आए। यूपी के मौसम विभाग ने आने वाले दो से तीन दिनों के लिए भारी बारिश का अलर्ट जारी किया है और इसी बारिश ने यूपी की राजधानी लखनऊ समेत यूपी के कई जिलों में हाहाकार मचा दिया है। लखनऊ में बीती रात से मूसलाधार बारिश की वजह से पूरे शहर में जलभराव की स्थिति हो गई। मौसम विभाग ने एडवाइजरी जारी कर लोगों को घरों में रहने की सलाह दी और सतर्क रहने के लिए कहा। एडवाइजरी में कहा गया कि निचले इलाके में बाढ़ आ सकती है। इसके अलावा असुरक्षित बिल्डिंगों से दूर रहने और पेड़ों के संपर्क में आने से बचने की भी अपील की गई। इसी के साथ मौसम के मिजाज को देखते हुए बारहवीं तक के सभी स्कूल भी बंद कर दिए गए। सितंबर में बारिश के सितम को देखते हुए जिला प्रशासन ने हेल्पलाइन नंबर भी जारी किया। मौसम विभाग के मुताबिक आने वाले दो दिनों में भारी बारिश के साथ बिजली कड़कने की आशंका है। इसी वजह से लोगों से कहा गया कि वो बहुत जरूरी होने पर ही घरों से बाहर निकलें। मौसम विभाग के मुताबिक अगले तीन घंटों में बहराइच, बाराबंकी, गोंडा, हरदोई, लखीमपुर खीरी, लखनऊ, सीतापुर में गंभीर तूफान और बिजली गिरने के साथ भारी बारिश होने की संभावना जताई है। मौसम विभाग ने एडवाइजरी जारी करके कहा कि बहुत तेज बारिश की वजह से बाढ़ के हालात भी उत्पन्न हो सकते हैं। ऐसी स्थिति में पक्के मकान के अंदर ही रहें। बारिश की वजह से ट्रैफिक जाम की स्थिति हो सकती है, इसलिए घर से सोच समझ कर निकले। नालों में पानी का फ्लो बढ़ सकता है, इसलिए इनसे दूरी बनाए रखें। साथ ही ऐसे पुलों से भी दूर रहें जो पानी के निचले लेवल पर बने हों। बीती रात लखनऊ में भारी बारिश के बाद अफसरों ने मोर्चा संभाल लिया। लखनऊ कमिश्नर रोशन जैकब खुद मौके पर मौजूद रही। जिन इलाकों में वाटर लॉगिंग की सूचना मिल रही है, वहां खुद उन्होंने निरीक्षण किया। मुरादाबाद में भी कल से हो रही लगातार बारिश की वजह से शहर के ज्यादातर हिस्सों में जलभराव हुआ। शहर का ड्रेनेज सिस्टम पूरी तरह से जवाब दे चुका है। सड़कों पर पानी भरा हुआ है और लोगों को आने जाने में परेशानी का सामना करना पड़ा। इतना ही नहीं, भारी बारिश की वजह से रेलवे स्टेशन पर ट्रैक के बीच पानी भर जाने से रेलवे लाइन भी पूरी तरह पानी में डूब गई। सीएम योगी ने बारिश को ध्यान में रखते हुए संबंधित जनपदों के अधिकारियों को पूरी तत्परता से राहत कार्य संचालित करने की भी निर्देश दिए और आपदा से प्रभावित लोगों को राहत राशि फौरन वितरित करने के लिए कहा। निर्देशों में कहा गया कि जलभराव की स्थिति में जल निकासी के लिए प्रभावी प्रबंध किए जाएं और नदियों के जलस्तर की निगरानी की जाए। लखनऊ में हो रही बारिश के बाद गोमती नदी के जलस्तर में बढ़ोतरी भी हुई है। मौसम विभाग के मुताबिक अगले कुछ दिनों तक प्रदेश में भारी बारिश का दौर जारी रहेगा, जिससे तापमान में भी कमी दर्ज की जा सकती है। मौसम में आए बदलाव के चलते अगले बहत्तर घंटों तक पूरे प्रदेश में अलग अलग जगहों पर बारिश के साथ बिजली गिरने की संभावना है। पश्चिमी उत्तर प्रदेश में कुछ जगहों पर हल्की बारिश होने की संभावना है। वहीं 15 और 16 सितंबर से मानसून गतिविधियों में कमी आने के आसार हैं।
मौसम विभाग की एडवाइजरी के बाद आपसे अनुरोध है कि ऐसी स्थिति में अपने घरों में रहें और सेफ रहें और खबरों के लिए देखते रहें Aaj Ki Khabar. मैं थी आपके साथ। थोड़ा दो शॉर्ट करा दो।